हेलो दोस्तों and welcome to Rattu Tota platform powered by Engineers Academy. इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि आपके डिप्लोमा या इंजीनियरिंग के जो semester exams है उनके आखिरी के 10 दिनों में कैसे तैयारी की जाए। आप सबको पता ही होगा कि हमारा चाहे डिप्लोमा का एग्जाम हो या इंजीनियरिंग के एग्जाम, semester exams की बात आती है तो हम पूरे महीने आराम से ऐश करते हैं और एग्जाम का टाइम टेबल आने के बाद जो आखिरी के 10-12 दिन बचते हैं उन्हीं में सारा syllabus खत्म करके मार्क्स भी ले आते हैं और बहुत शानदार मार्क्स लाते हैं। तो क्या-क्या चीजें हैं जो आपको ध्यान रखनी है वो हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहली चीज, जब भी आप एग्जाम के जब बहुत कम दिन रह गए हो उस दौरान तैयारी कर रहे हो तो याद रखिएगा हमेशा शॉर्ट नोट्स बना के पढ़ाई कीजिए। आखिरी के 10 दिनों में हमें थ्योरी बुक उठा के एक एक करके सारी चीजें नहीं पढ़नी है, हमें वो पढ़ना है जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को शॉर्ट नोट्स के फॉर्म में आप बनाकर रिवाइज कर सकते हैं। दूसरी बात, जितने भी डायग्राम्स और फिगर्स हैं उनको जरा देखिएगा, क्योंकि कोई क्वेश्चन है अगर 10 मार्क्स का या 5 मार्क्स का और अगर उसमें आपने डायग्राम बना के थोड़ा बहुत भी लिख दिया तो फिर काफी ज्यादा मार्क्स मिल जाते हैं। तो डायग्राम की अहमियत को नजरअंदाज ना कीजिए। जितने भी डायग्राम्स फिगर्स वगैरह हों उनको तो जरूर प्रैक्टिस कर लीजिए 3-4 बार रफ पेपर में बना के। नेक्स्ट, जब भी आप आंसर लिखने की प्रैक्टिस कर रहे हो तो याद रखिएगा हर आंसर का एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है, कुछ की पॉइंट या कुछ की वर्ड्स, तो उनको यूज कीजिएगा। आपने देखा होगा कि जब भी हम किसी आंसर को लिखते हैं तो अगर वो 2 4 5 इंपॉर्टेंट वर्ड्स अगर यूज कर लिए तो फिर हमारे आंसर में मार्क्स ज्यादा मिलने की संभावना होती है। उन्हीं को कहा जाता है की पॉइंट्स एंड कीवर्ड्स। तो इसकी अहमियत को भी ध्यान रखें और जब आप पढ़ रहे हो तो की पॉइंट्स और कीवर्ड्स को अंडरलाइन करके रखिए या नोट करके लीजिए, हाईलाइट कर लीजिए। नेक्स्ट, हमेशा आप जब लास्ट के 10-12 दिन में तैयारी कर रहे हो तो सबसे पहले तो हमें यह देखना है कि पिछले सालों में, पिछले 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल में कौन से क्वेश्चन पेपर्स में कौन-कौन सी चीजें बार-बार रिपीट हुई है, ताकि हमें पिछले साल का पैटर्न को देख के यह अंदाजा लग जाए कि यार इस साल आने वाली चीजों में कौन-कौन सी चीजें तो पक्का पूछेंगे पूछेंगे, कौन-कौन से सब्जेक्ट से ज्यादा चीजें पूछेंगे। तो पिछले सालों के क्वेश्चन पेपर की अहमियत को भी नजरअंदाज नहीं करनी है, सबसे इंपॉर्टेंट तो यही चीज है। इसके अलावा आप पिछले साल के क्वेश्चन पेपर्स के अलावा जब आपको पता चल जाए कि यार ये ये टॉपिक ज्यादा इंपॉर्टेंट है तो उसको लिख लिख के प्रैक्टिस कीजिए, और लिखना भी पैराग्राफ में नहीं, पॉइंट बाय पॉइंट लिखिए, क्योंकि आप एक टीचर के टीचर के रेस्पेक्ट में देखिए, टीचर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए, तो टीचर एक पैराग्राफ पढ़ना पसंद करेगा या फिर उसी पैराग्राफ के पॉइंट्स को पॉइंट बाय पॉइंट पढ़ना पढ़-, पसंद करेगा, क्योंकि टीचर्स के पास बहुत सारी कॉपियां होती है चेक करने के लिए, तो टीचर्स मार्क्स उन बच्चों को ज्यादा देते हैं जिन्होंने पॉइंट बाय पॉइंट लिखा। आपको 4 बातें लिखनी है तो 4 अलग-अलग पॉइंट पे लिखिए, ना कि एक पैराग्राफ में सब कुछ जोड़ के, ठीक है। उससे मार्क्स ज्यादा मिलेंगे, हमारे ज्यादा बेटर मार्क्स आएंगे सब्जेक्ट से।
नेक्स्ट, कई बार हम बच्चे ये करते हैं कि यार जो जो पढ़ा है उसी को ही रिवाइज करते रहते हैं, बाद में सोचते हैं कि यार ये नहीं पढ़ा हुआ तो बाद में देखा जाएगा। ऐसा ना करें। जब आप पढ़ना चालू करें, अपने प्रीवियस ईयर पेपर से ये देख लिया कि कौन-कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है, कौन से क्वेश्चन बार-बार रिपीट होते हैं, कौन से टॉपिक से ज्यादा पूछा जाता है, तो जो ज्यादा पूछे जाने वाले टॉपिक हैं, ज्यादा पूछे जाने वाले चैप्टर्स हैं, उनके क्वेश्चंस, उनके टॉपिक्स को पढ़िए। और जो आपको बिल्कुल नहीं आता, जो आपने बिल्कुल नहीं पढ़ा, उनको तो पहले पढ़िए। इससे क्या होगा, आपने जो आता है उसको तो रिवाइज करने के लिए बाद में टाइम, कम टाइम बचेगा तो भी मैनेज हो जाएगा, लेकिन जो नहीं आता वो भी कवर हो लिया, तो आपका ज्यादा से ज्यादा टॉपिक कम से कम टाइम में खत्म हो जाएगा। इसीलिए जितने भी हाई वेटेज चैप्टर या हाई वेटेज टॉपिक्स हैं उनको हमेशा पहले खत्म करना है, चाहे हमने वो फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो अभी या पहले कभी पढ़ा हो, कोई मैटर नहीं करता, हमको पहले high weightage topic, high weightage chapters को ही लेके चलना है। और एक और बात, जब आपके पास आखिरी के 10 दिन या 12 दिन, आपको पता है कि कितने टाइम बचे हुए हैं, तो एक टाइम टेबल, एक शेड्यूल अपना बना लीजिए और उसको बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो कीजिए। आपने पूरा साल भर नहीं पढ़ा, पूरा महीने आपने पूरे semester में नहीं पढ़ा, कोई बात नहीं, अब आपके पास 10 दिन है या 8 दिन है या 12 दिन है, तो उसके अकॉर्डिंग एक टाइम टेबल बना लीजिए और उस टाइम टेबल को बहुत ईमानदारी से फॉलो कीजिए कि आज ये टॉपिक पढ़ना है, आज ये चैप्टर करना है, आज इसको रिवाइज करना है, आज इसके आंसर राइटिंग करनी है, आज के दिन सारे डायग्राम प्रैक्टिस करने हैं, इस तरीके से। और इंपॉर्टेंट चीज एक और, जब आपके सारे टॉपिक्स हो जाए तो लास्ट के दिनों में, लास्ट का एक दिन या दो दिन हमेशा रखिएगा क्विक रिवीजन के लिए। आखिरी के एक या दो दिन में आप अगर पूरा चैप्टर को वापस से रिवाइज कर लेंगे तो आपने जितना कुछ पढ़ा उसको यूटिलाइज करने के लिए वो रेडी हो जाएगा। अगर आपने पूरा पढ़ते ही रहे और आखिरी में रिवीजन नहीं किया तो फिर आपका पढ़ा हुआ भी नुकसान चला गया। इसीलिए आखिरी के एक या दो दिन में कोई नए टॉपिक ना पढ़े, जो भी आपने पढ़ा हुआ है पिछले दिनों में, पिछले 7 8 10 दिनों में, उनको ही आखिरी के एक दो दिन में रिवाइज करें, और वो भी क्विक रिवीजन, उसको 2 बार, 3 बार, 4 बार, 5 बार रिवाइज करें, ठीक है। और इन सभी मेथड्स को, इस वीडियो में जो मैंने कहा, इन सभी मेथड्स को अगर आप डिस्कस करें तो 10 दिन 12 दिन में भी आप बहुत ही शानदार 70-80% आराम से लेके आ सकते हैं अपने हर सब्जेक्ट्स में। इवन उन सब्जेक्ट्स में भी जहां पे आपको लगता है कि यार इस सब्जेक्ट में तो मेरी बैक पक्का लगनी है, उन सब्जेक्ट में भी आपके 70 टू 80% मिनिमम इतना आराम से आ सकता है अगर जो मैंने कहा आपने वो फॉलो किया तो, ठीक है। तो याद रखिएगा, बेसिक बेसिक चीजें हैं, मोटे मोटे तौर पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लेना है, टॉपिक्स देखने हैं, पैटर्न देखने हैं, high weightage chapter, high weightage topics को पहले करना है, शॉर्ट नोट से पढ़ना है, डायग्राम्स वगैरह प्रैक्टिस करने हैं, पॉइंट बाय पॉइंट बना के लिखना है, हेडिंग्स यूज करनी है, और जो नहीं आता उसको पहले पढ़ना है और अपना टाइम टेबल बना के चलना है। मोटे मोटे तौर पे ये हो गई हमारी समरी इस पूरे strategy की, इस पूरे रणनीति की आखिरी 10 दिनों में कैसे जिस सब्जेक्ट को हाथ भी नहीं लगाया था उस सब्जेक्ट में शानदार मार्क्स कैसे लाए।
ओके, तो इसी तरीके की और updates के लिए आप जुड़े रहिए Rattu Tota प्लेटफॉर्म, जिसमें आपके semester exam हो, चाहे diploma के हो या इंजीनियरिंग, आपके semester exams की हर प्रॉब्लम का समाधान मिलेगा Rattu Tota प्लेटफॉर्म में। चाहे आपकी बैकलॉग लगी हो उस सब्जेक्ट के लिए हो, या फिर आने वाले जो semester है उसमें आपके कोई इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हो, टेक्निकल सब्जेक्ट्स हो, उनके लिए आप घबरा रहे हो कि इसको कैसे पढ़ा जाए, तो आपकी हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन है Rattu Tota प्लेटफॉर्म। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा और जुड़े रहिए Rattu Tota प्लेटफॉर्म से। Thank you and have a nice day.
If you really like the video, hit the like button, share the video, comment on our video and subscribe to our YouTube channel and press the bell icon for the latest updates. Thank you.